Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
Hello student, आपका Rahul Classroom में स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे क्लास टेन का सब्जेक्ट सोशल साइंस का सेट वन और ये सब्जेक्टिव रहेगा। तो चलिए देख लेते हैं इसको। पहला है अति लघु उत्तरीय प्रश्न में किन्हीं पाँच प्रश्नों के उत्तर देना। तो देख लेते हैं हम लोग। वियना सम्मेलन की मेजबानी किसने की थी? तो इसका सही आंसर क्या है? मेटरनिक। भारत में प्रथम आधुनिक वस्त्र मिल कब और कहाँ स्थापित की गई थी? तो इसका सही आंसर है 1818 में कोलकाता के समीप फोर्ट ग्लास्टर में की गई थी। आगे चलते हैं। खरीफ फसलें किसे कहते हैं? तो देख लेते हैं। खरीफ फसलें मुख्यतः उस फसलों को कहते हैं जो जून जुलाई के महीने में बोई और अक्टूबर नवंबर के महीने में काटी जाती है। इसे मानसूनी फसल भी कहा जाता है क्योंकि इसकी बुआई मानसून के समय होती है और इस फसल की बुआई के समय अधिक तापमान तथा कटाई के समय शुष्क वातावरण की आवश्यकता होती है। आगे चलते हैं। लोकतंत्र की कोई दो चुनौतियों को लिखे। तो पहला है सरकार के तीनों अंगों के बीच टकराव, दूसरा है संकीर्ण दलीय राजनीति। चलिए आगे चलते हैं। समवर्ती सूची के अंतर्गत कौन कौन से विषय आते हैं? तो पहला है आर्थिक योजना या नियोजन बोल सकते हैं, योजना आयोग, तीसरा आपका आपराधिक मामले, चौथा जनसंख्या नियंत्रण और परिवार नियोजन, पांचवा आपका शिक्षा, छठा वन, सातवां विद्युत, आठवां दंड प्रक्रिया, नौवां विवाह और दसवां आपका विवाह विच्छेद, ग्यारहवां आपका सामाजिक नियोजन, बारहवां आपका गोद लेना। ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग। मुद्रा को विनिमय का माध्यम क्यों कहा जाता है? तो चलिए देख लेते हैं विनिमय का माध्यम क्यों कहा जाता है मुद्रा को। मुद्रा का प्राथमिक कार्य यह है कि वह वह यह विनिमय के माध्यम का कार्य करती है। इसका तात्पर्य यह है कि लोग मुद्रा की सहायता से वस्तुएं और सेवाओं का क्रय विक्रय कर सकते हैं। वस्तु के विक्रेता द्वारा मुद्रा प्राप्त की जाती है तथा वस्तु के क्रेता द्वारा मुद्रा का भुगतान किया जाता है। आगे चलते हैं। विदेशी निवेश से क्या तात्पर्य? विदेशी निवेश तब होता है जब एक देश की कोई कंपनी या व्यक्ति दूसरे देश में स्थित किसी कंपनी की संपत्ति या स्वामित्व में निवेश करता है। जैसा कि व्यापार में वैश्वीकरण में वृद्धि हुई, बड़ी कंपनियों के लिए अन्य देशों में स्थित कंपनियों में पैसा लगान, लगाना और निवेश करना बहुत आम हो गया है। आगे चलते हैं। लघु उत्तरीय प्रश्न किन्हीं पाँच प्रश्नों के उत्तर दें। तो चलिए देख लेते हैं। असहयोग आंदोलन में भारतीयों द्वारा अपनाए गए विभिन्न तरीकों का उल्लेख करें। तो पहला देख लेते हैं। गांधी गांधी जी असहयोग आंदोलन को योजनाबद्ध तरीके से प्रारंभ करना चाहते थे। उनका विचार था कि सर्वप्रथम सरकार द्वारा दी गई पदवियों को लौटा दिया जाए तथा इसके बाद सरकारी नौकरियों तथा विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार कर दिया जाए। दूसरा देख लेते हैं। असहयोग आंदोलन का प्रारंभ शहरी मध्य वर्ग हिस्सेदारी से प्रारंभ हुआ। विद्यार्थियों ने स्कूल कॉलेज छोड़ दिए, शिक्षकों ने त्याग पत्र दे दिया, वकीलों ने मुकदमे लड़ने बंद कर दिए तथा मद्रास के अतिरिक्त प्राय सभी प्रांतों में परिषद चुनावों का बहिष्कार किया गया। तीसरा पॉइंट देख लेते हैं, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया गया, शराबों की दुकानों की पिकेटिंग की गई तथा विदेशी कपड़ों की होली जलाई गई। चौथा है, व्यापारियों ने विदेशी व्यापार में पैसा लगाने से इनकार कर दिया। देश में खादी का प्रचलन और उत्पादन बढ़ा। पांचवा है, ग्रामीण इलाकों में जमींदारों को नाई धोबी की सुविधाओं से वंचित करने के लिए पंचायतों ने नाई धोबी बंद का फैसला किया था। आगे चलते हैं हम लोग देखते हैं पहले विश्व युद्ध के समय भारत का औद्योगिक उत्पादन क्यों बढ़ा, तो देखते हैं। तो पहला है, प्रथम विश्व युद्ध में ब्रिटेन ऐसे उलझ गया कि उसका ध्यान अपने बचाव में लग गया। वह भारत में अपने माल का निर्यात ना कर सका, जिसके कारण भारत के उद्योगों को पनपने का सुअवसर प्राप्त हो गया। आगे चलते हैं, इंग्लैंड के सब कारखाने निर्यात की विभिन्न चीजें बनाने की बजाय सैनिक सामग्री बनाने में लग गई, इसलिए भारत ये उद्योगों को रातों रात एक विशाल देसी बाजार मिल गया। आगे चलते हैं, एक विशाल देसी बाजार मिलने के अतिरिक्त भारत उद्योगों को जब सरकार सामग्री बनाने में लग गई, इसलिए भारतीय उद्योगों को जब सरकार द्वारा अभी अनेक चीजें जैसे फौज के लिए वर्दियों, बूट आदि बनाने, टेंट आदि बनाने, घोड़ों के लिए अनेक प्रकार का सामान बनाने आदि के उधार मिल गए तो उनमें नौजवान आ गए और जैसे जैसे युद्ध आगे बढ़ता गया भारतीय उद्योग भी प्रगति करते गया। आगे चलते हैं, पुराने कारखाने के साथ साथ बहुत सारे नए कारखाने खुल गए, जिससे उद्योगपतियों को ही नहीं वरन मजदूरों और कारीगरों को भी चांदी हो गई, उनके वेतन बढ़ गई, जिससे उनकी काया पलट गई। और प्रथम युद्ध विश्व युद्ध होना चाहिए था, प्रथम युद्ध में ब्रिटिश सरकारों का फांसा देखकर भारतीय नेताओं ने स्वदेशी पर भी अधिक बल देना शुरू कर दिया और तो भारतीय उद्योगों के लिए सोने पर सुहागा वाली बात हो गई। इस प्रकार प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप में प्रथम विश्व युद्ध भारतीय उद्योगों के लिए वरदान सिद्ध हुआ। आगे चलते नवीकरणीय और अनवीकरणीय संसाधनों में क्या अंतर, तो देख लेते पहले नवीकरणीय देख लेते नवीकरणीय संसाधन पहला, नवीकरणीय संसाधनों को हम लोग कई बार उपयोग कर सकते हैं, जबकि अनवीकरणीय संसाधनों का उपयोग हम लोग सिर्फ एक बार ही कर सकते हैं। दूसरा, नवीकरणीय संसाधन कभी नहीं खत्म होने वाला संसाधन है और दूसरा इधर देख लेते हैं, अनवीकरणीय संसाधन एक समय में खत्म हो जाएगा। तीसरा, नवीकरणीय संसाधन का चक्र चलता रहता है और जैसे जल चक्र, अनवीकरणीय संसाधन का चक्र नहीं चलता है। चौथा देख लेते हैं, नवीकरणीय संसाधन का निर्माण तुरंत हो जाता है, जबकि अनवीकरणीय संसाधन के निर्माण में हजारों वर्ष लग जाते हैं। आगे चलते हम लोग, दबाव समूह की गतिविधियां लोकतांत्रिक सरकार के कामकाज में कैसे उपयोगी होती है, तो देख लेते हैं। पहला, आंदोलनों के मध्य में आम जनता सरकार के अपनी समस्याओं से अवगत करवाती है और कुछ विशेष वर्ग के दबाव में आने से रुकती है। दूसरा, दबाव समूह सरकार को निरंकुश होने से रोकते हैं और लोकतंत्र को मजबूत करते हैं। तीसरा, दबाव समूह सरकार को किसी एक हित में कानून बनाने से रोकते हैं। आगे चलते हैं हम लोग, ये समाज में विभिन्न समुदाय से संतुलन बनाए रखते हैं। आगे चलते हैं, श्रीलंका के समाज के जातीय बनावट की व्याख्या करें तो श्रीलंका की जनसंख्या में बहुत विविधता है। सिंगली समुदाय बहुसंख्यक है, चौहत्तर परसेंट है ये लोग। फिर तमिलों का नंबर है, जिनकी आबादी कुल जनसंख्या में अठारह परसेंट है। ये द्वीप के उत्तरी तथा पूर्वी प्रांतों में आबाद है। अन्य समुदायों में मुस्लिम सम्मिलित है। तमिलों में दो उपसमूह है। देश के तमिल निवासी श्रीलंकाई तमिल तेरह परसेंट कहलाते हैं। औपनिवेशिक शासनकाल में बागानों में काम करने वाले भारत से लाए गए लोगों की संतान को भारतीय मूल के तमिल पचास परसेंट कहते हैं। अधिकतर सिंगली भाषा बौद्ध में है, जबकि तमिल भाषी लोग कुछ हिंदू हैं और कुछ मुसलमान ईसाई लोगों का हिस्सा सात परसेंट, जो तमिल तथा सिंगली दोनों हैं। आगे चलते हैं, ऋण की शर्तों का उल्लेख करें तो देख लेते हैं। पहला हो गया ब्याज दर, दूसरा हो गया समर्थक ऋण आधार, तीसरा हो गया आवश्यक कागजात, चौथा हो गया भुगतान के तरीके, पांचवा हो गया ऋण की अवधि। आगे चलते हैं, विश्व व्यापार संगठन के किन्हीं दो उद्देश्यों को लिखे तो देख लेते हैं। पहला जीवन स्तर में वृद्धि, दूसरा हो गया आपका पूर्ण रोजगार एवं प्रभावपूर्ण मांग में बृहस्तरीय परत ठोस वृद्धि करना, तीसरा वस्तुओं के उत्पादन एवं व्यापार का प्रयास करना, प्रसार करना, चौथा सेवाओं के उत्पादन एवं व्यापार का प्रसार करना और विश्व के संसाधनों का अनुकूलतम उपयोग करना। आपको इसमें सिर्फ दो ही बोला तो आप इसमें से सिर्फ दो ही लिखिएगा, ठीक है। मैंने आपको चार पांच ऑप्शन दे दिए कि पांच में से आप कहीं दो लिख लीजिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, चलिए देख लेते हैं किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर दें। अठारहवीं सदी के यूरोप में कुछ लोगों को ऐसा क्यों लगता था कि मुद्रण संस्कृति निरंकुशवाद का अंत और ज्ञानोदय का होगा? तो देख लेते हैं। पहला, कई लोगों का मानना था कि किताबें दुनिया बदल सकती हैं और वे निरंकुशवाद और आतंकी राजसत्ता से समाज को मुक्ति दिलाकर ऐसे दौर लाएंगी जब विवेक और बुद्धि का राज होगा। सेकेंड देख लेते हैं, इन लोगों का ऐसा मानने का कारण यह था कि किताबें व पढ़ने के प्रति लोगों में जागरूकता दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही थी। थर्ड देख लेते हैं, अब कम शिक्षित लोग किताबों के माध्यम से दार्शनिक लेखकों व चिंतकों के विचारों को ज्ञान जान रहे थे। आगे देख लेते हैं, पुरानी मान्यताओं में सुधार की आवश्यकता को बुद्धि व विवेक से तौला जाने लगा था। पांचवा देख लेते हैं, विभिन्न विचारों को पढ़कर लोग अपनी खुद की मान्यता को तय करने में सक्षम हो रहे थे। छठा देख लेते हैं, फ्रांस के अपनी उपनिवेशकार एवं उपनिवेशकार लुई सेबेस्टियन मर्सिस ने घोषणा की कि छापाखाना प्रगति का सबसे ताकतवर औजार है। इससे बन रही जनमत की आंधी में निरंकुशवाद उड़ जाएगा और मर्सिये के उपन्यासों में नायक अक्सर किताबें पढ़कर बदल जाते हैं। इस तरह बहुत से लोग मुद्रण संस्कृति की भूमिका के प्रति आश्वस्त थे। इससे निरंकुशवाद का अंत और ज्ञानोदय होगा। आगे देख लेते हैं, लोकतंत्र किन परिस्थितियों में सामाजिक विविधता को संभालता और उनके बीच सामंजस्य बैठा था? तो पहला देख लीजिए, लोकतंत्र में सभी को समान अधिकार है। इसमें अमीर गरीब के वोट का सम्मान मूल्य है। सभी आर्थिक वर्ग व्यक्तियों को एक समान अधिकार प्राप्त है, इसमें उसमें कोई भेदभाव नहीं है। दूसरा, लोकतंत्र में पुरुष और महिलाओं को बराबर का अधिकार प्रदान किए गए हैं। पुरुषों के समान ही महिलाओं को भी अपना व्यवसाय चुनने का पूरा अधिकार है। तीसरा देख लेते हैं, लोकतंत्र में अल्पसंख्यकों और बहुसंख्यकों का सम्मान महत्व है।
दोनों ही एक दूसरे की भावनाओं का आदर व सम्मान करते हैं। चौथा देख लेते हैं, सामाजिक समूह के टकराव को पूरा तरह से समाप्त नहीं किया जा सकता है, परंतु लोकतंत्र के माध्यम से सभी में सामंजस्य स्थापित किया जा सकता है। पांचवा देख लेते हैं, लोकतंत्र में लोगों को धार्मिक स्वतंत्रता प्रदान की गई। आगे देख लेते हैं, एक अर्थव्यवस्था में मुद्रा की भूमिका की विवेचना करिए। तो पहला देखते हैं, उपभोग में मुद्रा की भूमिका। जैसे कि हम जानते हैं कि मुद्रा विनिमय के माध्यम के रूप में अपनाई जाती है, इसलिए हम अपनी आवश्यकता की संतुष्टि के लिए मुद्रा के बदले वस्तु तथा सेवाओं का क्रय कर सकते हैं। दूसरा, व्यापार में मुद्रा की भूमिका। मुद्रा के द्वारा व्यापारिक क्रियाएं सफलतापूर्वक पूरी की जाती, क्योंकि मुद्रा की सहायता से एक स्थान से वस्तुओं का क्रय करके उन्हें दूसरे स्थान पर विक्रय किया जा सकता है। आगे चलते हैं, थर्ड देख ले, बजट निर्माण में मुद्रा की भूमिका। सरकारी व्यय तथा प्राप्तियों का माप मुद्रा में किया जाता है, जिसके द्वारा करों की दर, ऋण पर ब्याज सफलतापूर्वक बनाई जाती है, इसे मुद्रा से ही प्रदर्शित किया जाता है। चौथा देखिए, राष्ट्रीय आय के मापन में मुद्रा की भूमिका। देश की राष्ट्रीय आय की गणना मुद्रा में की जाती है, जो कि देश के निवासियों का जीवन स्तर प्रदर्शित करती है। मुद्रा के बिना राष्ट्रीय आय की गणना कठिन है। आगे चलते हैं, जल दुर्लभता क्या है और जल संरक्षण के कैसे किया जा सकता है। तो देख लेते हैं, जल दुर्लभता का अर्थ है जल की कमी। दूसरे शब्दों में जब किसी वस्तु की आपूर्ति मांग से कम हो तो वो वस्तु दुर्लभ हो जाती है। देश के कई क्षेत्रों में जल की बहुत कमी है। आगे देखते हैं, पहला ऑप्शन है इसका जल संरक्षण का, तो देख लेते हैं, बारिश के पानी को संग्रहित करके उपयोगी बनाया जा सकता है। बारिश के पानी को संग्रहित करने के लिए वर्षा जल संचयन को तकनीकी अपनाई जा सकती है। पहला पॉइंट है आपका। दूसरा देखिए, वर्षा जल संचयन आज के समय की मांग है। आज जब अनेक जगहों पर पानी की बहुत कमी हो जाती है तो वर्षा जल संचयन के जरिए वहां पर पानी की कमी को पूरा किया जा सकता है। बारिश का पानी मीठा पानी होता है जो हर तरह के जीव जंतु के लिए पूरी तरह उपयोगी होता है। बारिश का पानी ईश्वर के वरदान के समान है, जिसके ऊपर कृषि की अर्थव्यवस्था निर्भर है, तो मानव जीवन भी पूरी तरह निर्भर है। आगे चलते हैं, बारिश का पानी बरस कर नदी नालों के माध्यम से व्यर्थ बह जाता है। यदि इस वर्षा का जल का संचयन किया जाए तो इसका उपयोग किया जा सकता है, जिससे पानी की कमी ना हो। वर्षा जल संचयन के अनेक तरीके, जिनमें छत प्रणाली, बांध, टैंक, जल संग्रह, जलाशय आदि। छत प्रणाली के घर में घरेलू स्तर में जल संग्रह की तकनीक है। आगे चलते हैं, जिसमें घर की छत पर बड़ी बड़ी खुली टंकियां लगाई जाती है और जिनमें पानी जमा होता रहता है। इस जल ब्लीचिंग पाउडर से साफ करके नालों के माध्यम से उपयोग में किया जा सकता है। आगे चलते हैं, मानचित्र के में प्रदर्शित खनिज उत्पादक केंद्र व पतन के नाम मिलान करें। और हजारीबाग हो गया जैसे अजमेर, दूसरा लौह अयस्क क्षेत्र, चौथा विशाखापट्टनम, पांचवा मंगलुरु। तो देख लेते हैं आपका, ये देखिए एक दो तीन चार पाँच आपका दिया, तो इसका पहला का आंसर है आपका अजमेर, दूसरा का हजारीबाग, तीसरा लौह अयस्क क्षेत्र, चौथा विशाखापट्टनम, पांचवा मंगलुरु। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी को दबाना ना भूलें। धन्यवाद।